Hello everyone, <clears throat> study all in one में आप सभी का स्वागत है। आज का हमारा टॉपिक है Panchayat Raj system and municipal यानी कि नगर निगम। तो स्टार्ट करते हैं Panchayat Raj system से। पंचायत को भारतीय संविधान में पार्ट नंबर नाइन में रखा गया है, पार्ट नंबर नौ में रखा गया है पंचायत को। और directive principle of state policy में पंचायत आर्टिकल चालीस में आती है, आर्टिकल फोर्टी में आती है पंचायत। पितामह किसे कहा गया है Panchayat Raj system का, जैसे कह सकते हैं फादर किसे कहा गया है Panchayat Raj system का, बलवंत राय मेहता को। क्यों कहा गया है? क्योंकि इन्होंने की जो कमेटी थी उसी के आधार पर Panchayat Raj system की नींव रखी गई है। ठीक है, 1957 में बलवंत राय मेहता कमेटी बनी थी। कब बनी थी? 1957 में, उन्नीस सौ सत्तावन में बलवंत राय मेहता कमेटी बनी थी, जिन्होंने सुझाव दिए थे। पहला सुझाव था उनका डिसेंट्रलाइजेशन ऑफ पावर। उन्होंने कहा था कि पावर को बांटो, शक्ति को बांटो, सबसे ऊपर सेंटर होगा, उसके बाद स्टेट होगी, उसके बाद पंचायत और नगर निगम होगी। ये कहा था बलवंत राय मेहता कमेटी ने। इसके अलावा इन्होंने एक और कहा था three tier form of government के लिए इन्होंने कहा था, जिसमें सबसे पहले होगा ग्राम पंचायत, उसके ऊपर पंचायत समिति और उसके ऊपर जिला परिषद, इंग्लिश में विलेज, उसके बाद ब्लॉक और उसके बाद डिस्ट्रिक्ट। ठीक है, तो सबसे पहली पंचायत कब बनी थी? ये बनी थी सेकेंड ऑफ अक्टूबर 1959 को। दो अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को पहली पंचायत बनी थी। कहाँ पर बनी थी? नागौर में, जो कि राजस्थान में एक विलेज पड़ता है। तो राजस्थान नागौर में बनी थी पहली पंचायत। कब बनी थी? दो अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को। ठीक है, सेकंड ऑफ अक्टूबर को और क्या होता है? गांधी जयंती होती है। तो जब ये पहली पंचायत बनी थी तो किसने बनाई थी? ये बनाई थी पंडित जवाहरलाल नेहरू ने। उस टाइम हमारे पीएम थे पंडित जवाहरलाल नेहरू। ठीक है, उसके बाद एक कमेटी बनी थी 1977 में, अशोक मेहता कमेटी। अशोक मेहता कमेटी बनी थी, जिन्होंने सुझाव दिया था two tier form of government, जिसको अस्वीकार कर दिया गया था। क्यों कर दिया गया था? क्योंकि उस टाइम हमारे प्राइम मिनिस्टर थे देसाई जी, मोरारजी देसाई, जिनको जिनको इस्तीफ़ा देना पड़ा था अपने पास से। क्यों देना पड़ा था? क्योंकि उनके खिलाफ नो कॉन्फिडेंस बिल पास हो गया था। तो उसके बाद इस कमेटी को भी भंग कर दिया गया था।
तो panchayat को संवैधानिक स्टेटस कब मिला था, संवैधानिक दर्जा कब मिला था? ये मिला था सेवेंटी थर्ड अमेंडमेंट 1992 के तहत। तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, सेवेंटी थर्ड अमेंडमेंट, तिहत्तरवीं अमेंडमेंट उन्नीस सौ बानवे के तहत panchayat को संवैधानिक दर्जा मिला था और इसको आर्टिकल 243 से लेकर 243 ओ तक रखा गया था पार्ट नाइन में, भाग्य नाइन में भारतीय संविधान के। इसके अंडर कितने सब्जेक्ट आते हैं? तो इसके अंडर 29 सब्जेक्ट आते हैं panchayat के अंडर। panchayat दिवस कब मनाया जाता है? panchayat दिवस मनाया जाता है twenty fourth of April nineteen ninety three से स्टार्ट हुआ था, तो ट्वेंटी फोर्थ अप्रैल को panchayat दिवस मनाया जाता है। स्टार्ट कब हुआ था? Twenty fourth April nineteen ninety three को। <clears throat> panchayat का मेंबर बनने के लिए एज कितनी चाहिए? तो ट्वेंटी वन ईयर एज चाहिए panchayat का मेंबर बनने के लिए। एक panchayat का कार्यकाल कितने टाइम का होता है? तो इसका कार्यकाल होता है पाँच वर्ष का। अगर किसी कारण से panchayat भंग हो जाती है तो दोबारा री इलेक्शन कब करवानी पड़ती है? सिक्स मंथ के अंतराल के बीच बीच दोबारा री इलेक्शन करवानी पड़ती है अगर कोई भी panchayat भंग हो जाए। तो रिजर्वेशन भी है इसमें, S C B S C को है, वुमेन को है। वुमेन को कितना रिजर्वेशन है? Thirty three percent. तो सबसे ज़्यादा रिजर्वेशन वुमेन को कहाँ पर है? उत्तराखंड में, जहाँ पर मिलता है इनको फिफ्टी परसेंट रिजर्वेशन है वुमेन के लिए उत्तराखंड में, ठीक है, जो कि पूरे भारत में से सबसे ज़्यादा है। इलेक्शन कौन करवाता है panchayat की? स्टेट इलेक्शन कमिश्नर करवाता है इलेक्शन पंजाब की panchayat की, ठीक है। किसी भी स्टेट की इलेक्शन हो, पंजाब की, हरियाणा की, किसी भी स्टेट की इलेक्शन हो, panchayat की इलेक्शन स्टेट इलेक्शन कमिश्नर करवाएगा। उसके बाद आता है हमारी म्यूनसिपल, यानी कि नगर panchayat या नगर निगम कह देते हैं हम। इसको रखा है पार्ट नाइन्थ ए में। तो seventy third amendment nineteen ninety two के तहत इसको भी संवैधानिक दर्जा मिला था और इसको रखा गया था पार्ट नाइन्थ ए में आर्टिकल 243 पी से लेकर आर्टिकल 243 जेड तक। तो इसमें और क्या होता है, municipal council होती है जो कि छोटे शहर होते हैं उनके लिए होती है, स्मॉल सिटी होती है उनमें होती है municipal council, small urban area होता है जो। और municipal corporation होती है जो जे होती है लार्जर अर्बन एरिया में, ठीक है। तो बड़े शहरों में होती है municipal corporation, ठीक है। उसके बाद मेंबर को इलेक्ट कैसे किया जाता है, जो municipality के होते हैं यानी कि नगर panchayat के जो मेंबर होते हैं उनको इलेक्ट किया जाता है डायरेक्ट इलेक्शन से, पीपल वोट करते हैं, उनकी वोटों के आधार पर ही इनको चुना जाता है।
और अगर किसी भी सिटी की, शहर की जो जनसंख्या है वह तीन लाख से ज़्यादा है तो वार्ड कमेटी बनाई जाती है उसके लिए। और टू कमेटीज बनाई जाती हैं, किसके लिए बनाई जाती हैं? डेवलपमेंट प्लान प्रिपेयर करने के लिए, जिसका नेम है डिस्ट्रिक्ट प्लानिंग कमेटी, जो कि डिस्ट्रिक्ट लेवल पर काम करती है, जिला पद्धर पर काम करती है। और सेकंड होती है मेट्रोपेल मेट्रोपॉलिटन प्लानिंग कमेटी, जो कि मेट्रोपॉलिटन एरिया में कार्य करती है, अपना काम करती है। तो इनको इनकम कैसे आती है? मेन इनका इनकम का सोर्स होता है टैक्स। और जो panchayat होती है हमारी, उसको फंड कौन मुहैया करवाता है? उनको स्टेट गवर्नमेंट है, वह फंड मुहैया करवाती है। और नगर निगम को भी फंड स्टेट गवर्नमेंट द्वारा ही प्रोवाइड किया जाता है। तो डेट्स ऑल गाइस। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा। अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल. धन्यवाद।